एनडीए को बहुमत मिल चुका है, हालांकि बीजेपी बहुमत से काफी दूर रह गई है। ऐसे में सवाल उठता है कि सरकार कैसे बनेगी। सरकार बनने के लिए कवायदें शुरू हो चुकी हैं, इंडिया गठबंधन भी अपनी कोशिशों में लगा है। हालांकि सूत्रों के मुताबिक खबर आ रही है कि मोदी आठ जून को शपथ ले सकते हैं। इन सारे मामलों में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दैनिक जागरण समूह के Political Editor Ashutosh Jha. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, पहला सवाल, इन चुनावों में एन फैक्टर बड़ा अहम है, नमो, नायडू और नीतीश कुमार। बार बार बात हो रही है क्योंकि सरकार के कई अपने एजेंडे थे, अगर पूर्ण बहुमत में आती तो सरकार उन एजेंडों को लागू करती। ऐसे हम बात करें वन नेशन वन इलेक्शंस की, यूसीसी की, तमाम ऐसी चीज़ें हैं विशेष राज्य का दर्जा पाने की। जब सरकार बनाने की कवायद शुरू हो चुकी है, अभी एनडीए में नीतीश कुमार भी हैं, अभी टीडीपी भी है, लेकिन आने वाले समय पर चूंकि इंडिया गठबंधन भी अपनी कोशिशें जारी रखे हुए है, जब सरकार का गठन होगा तो आपको क्या लगता है कि किस तरह की कोशिशें करी जाएंगी? सरकार उनकी जो राह में रोड़े होंगे, मुस्लिम जैसे जाति के जनगणना का मामला है या कई मामले हैं, सरकार उनको कैसे उनकी पूर्ति कर पाएगी? इसके बारे में सर आपका टेक।
देखिए, अब क्या है कि ये तो एक सच्चाई है कि एक गठबंधन की गठबंधन की सरकार पहले भी चल रही थी, लेकिन इन ए ट्रू सेंस जिसमें कि बीजेपी का डिपेंडेंस है गठबंधन सहयोगी दलों पर, एक ऐसी सरकार बन रही है, ये है और ये बिल्कुल सच्चाई है। आप इतिहास में पूरा देखिए कि जब भी गठबंधन की सरकारें बनती है तो वो प्रेशर में काम करते हैं। हाँ, मनमोहन सिंह ने तो बल्कि एक बार ये ये कहा भी था कि हम क्या करें, हम गठबंधन की सरकार चला रहे हैं। लेकिन ठीक है, मनमोहन सिंह बहुत ज़्यादा प्रेशर में गठबंधन की सरकार चला रहे थे। इस बार डिपेंडेंस है आ, लेकिन थोड़ा सा लिमिटेड। दूसरी बात कि नीतीश कुमार बीजेपी के साथ बहुत लंबे समय तक काम करते रहे, बिहार में अभी भी काम कर रहे हैं, केंद्र में वाजपेयी गवर्नमेंट में काम कर चुके थे और कई लेवल पे। यही हाल है टीडीपी का भी। टीडीपी भी आप याद कीजिए वाजपेयी गवर्नमेंट के टाइम में अलायंस पार्टनर था। लेकिन हाँ, ये भी सच है जो आप बात कर रहे हैं कि जब बाहरी दल आते हैं जो कि भाजपा की आइडियोलॉजी के साथ काम नहीं करते हैं, तो आपको कई चीज़ों पर एक तालमेल बिठाना पड़ता है। और इसीलिए बात हो रही है कि एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनेगा। भाई आज तक कहाँ था, एनडीए की गवर्नमेंट थी लेकिन नहीं था, कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की बन रही है। और आपने जिसकी बात की कि यूसीसी में दिक्कत आएंगी, हाँ ठीक है, वो वो ऐसे इश्यूज़ हैं जो कंट्रोवर्शियल इश्यूज़ हैं, आप ये मान के चलिए, वो तो टच नहीं किया जा सकता है। लेकिन क्या है कि मोदी, ये अभी आप देख लीजिए, अभी जो जीत के बाद जो उन्होंने एड्रेस किया उसमें भी उन्होंने ये बात कही कि भाई देखिए हम तो बड़े कदम उठाएंगे। और ये तो रिफॉर्म्स की जहाँ तक बात आती है, जो एक आशंका जताई जा रही है कि क्या रिफॉर्म्स में भी रोड़े अटकेंगे, आप ये मान के चलिए कि टीडीपी यानी चंद्रबाबू नायडू बहुत प्रोग्रेसिव व्यक्ति हैं, वो उस लिहाज से वो रिफॉर्म्स में रोड़े अटकाने वाले नहीं हैं। इस गवर्नमेंट को चलाने में जो भी परेशानी आएगी, जो मुझे लग रहा है, वो सिर्फ इसकी आएगी कि both of them are very demanding. वो अपने स्टे अपने स्टेट के लिए डिमांड करेंगे कुछ ज़्यादा, उसको कैसे ये बार बार इनको अकोमोडेट करना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों स्टेट ऐसे स्टेट हैं जो बार बार बोल रहे हैं कि हमें स्पेशल स्टेटस मिलना चाहिए, जो कि आप याद कीजिए कि फाइनेंस कमीशन पहले ने कहा चुका है कि special no more special status to any state governments. अब उसको कैसे अकोमोडेट करेंगे, उनके लिए अलग से फंड की व्यवस्था करनी पड़ेगी। अभी अब गवर्नमेंट बनते ही पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन होगा, उसमें इस तरीके की अड़चनें आएंगी जाहिर तौर पर। तो ये एग्जैक्टली वैसी सरकार तो नहीं होगी कि जो दस साल से चल रही थी, लेकिन ये कंटिन्यूटी है, ये एक बड़ी बात है।
सर, आपने दो मुख्य बातें कही। आपने कहा कि टीडीपी या नायडू साहब की जो बात करी कि रिफॉर्म की दिक्कत नहीं आएगी। नायडू का ट्रैक रिकॉर्ड भी है कि 96 में जब बने तो पहली बार IT hub की बात करी, एप्पल जैसी कंपनियां या माइक्रोसॉफ्ट जैसी कंपनियां हैदराबाद के अंदर आई। दूसरी आपने बात कही कि वैसी सरकार नहीं चल पाएगी, तो ऐसी कंडीशन में जो डिमांडिंग वाला आपने एक वर्ड इस्तेमाल किया कि ये लोग मोर डिमांडिंग होंगे नीतीश कुमार, तो क्या इसका फ़र्क जो कैबिनेट के पोर्टफोलियो बटेंगे उसमें देखने को मिलेगा, या कुछ हैदराबाद का जो विषय ये फाइनेंस कमीशन ने जो कहा था कि हम किसी को नहीं देंगे, क्या उस मामले में कोई बदलाव देखने की स्थिति आएगी? किस तरह का बदलाव संभावित है, जैसे चूंकि आप इतने लंबे समय से कवर करते रहे हैं, तो आपकी सर क्या पॉलिटिकल आकलन कहता है संभावित?
देखिए, ये शुरुआत तो आ, आपको पहले पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन से दिखना शुरू होगा, क्योंकि देखिए ये जिस पोजीशन में है ये दोनों दल कि दोनों मिला के तीस के आसपास आंकड़ा पहुंच जाता है, अट्ठाईस उनतीस तीस के आसपास आंकड़ा पहुंचता है। मेजॉरिटी मार्क में ठीक मतलब वो हटने का, दोनों के इकट्ठा हटने का अर्थ होता है कि आप मेजॉरिटी मार्क से नीचे आए, तो इनका एक दबाव तो फील करेंगे आप। तो जाहिर तौर पे पोर्टफोलियो, क्योंकि आप देखिए पिछले दस साल में जो ये था, एक फॉर्मूला तैयार हो गया था कि आप अलायंस पार्टनर हैं तो आपको एक पोर्टफोलियो मिलेगा, कोई एक मंत्री मिलेगा। बहुत बड़े हैं तो हो सकता है दो मिले तो एक कैबिनेट मिल जाए एक। इस बार आप कॉम्परेटिवली छोटा होने के बावजूद इनकी ओर से जो जो बातें आ रही हैं अभी अभी ये तो क्या है कि एक एनडीए की मीटिंग होगी, उसमें बहुत सारी चीज़ें सुलझाई जाएंगे, लेकिन जो बातें आ रही हैं उसमें तो ये आ रहा है कि तीन तीन चार चार बर्थ की मांग होगी, वो कैसे अकोमोडेट होगा। लेकिन उस बर्थ से भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है कि आप कहीं किसी पर्टिकुलर पोर्टफोलियो की कि हमें यही डिपार्टमेंट चाहिए उस पर ना अटकें, क्योंकि जो मोदी गवर्नमेंट इतने दिनों से काम कर रही है, कुछ मिनिस्ट्रीज़ में जहाँ जहाँ बड़े काम किए जाने हैं उसमें वो चाहते हैं ऐसे ही मिनिस्टर्स को रखना जो काम कर सकें, जो प्रोफेशनल हो, थॉरो प्रोफेशनल हो, उस तरीके से काम कर सकें।
तो ये दिखेगा। अभी शुरुआत तो ऐसे ही होगी पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूशन से, बाकी चीज़ें तो जब एक बार गवर्नेंस शुरू हो जाता है कई चीज़ें धारा में निकलती चली जाती हैं, रास्ता निकलता है उसका।
सर, अगर हम, चूंकि आप इतने लंबे समय से इलेक्शन को आपने कवर किया, देश में कई बार देखा, आप दस साल से इस गवर्नमेंट को भी सर समझ रहे हैं, उत्तर प्रदेश में ऐसा क्या घट गया कि सीटें बड़ी लो हो गई? अगर हम देखें तो चार राज्य जहां बीजेपी को बड़ी उम्मीद थी, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और पश्चिम बंगाल, बीजेपी ये मान के चल रही थी कि इन राज्यों में बीजेपी का प्रदर्शन बहुत अच्छा रहेगा। पश्चिम बंगाल में ममता के खिलाफ सरकार ने लंबे समय से विधानसभा चुनावों में, जहां दो सीट से सेवेंटी सेवन तक सरकार पहुंची विधानसभा में, बीजेपी ने पूरा जोर लगाया। साउथर्न स्टेट में बीजेपी ने पूरा दमखम से तमिलनाडु में इलेक्शन लड़ा, केरला में बीजेपी का खाता पहली बार खोला। लेकिन इन सब के बावजूद उत्तर प्रदेश जो बीजेपी का एक किला था, जिस पर अखिलेश यादव और राहुल गांधी सेंध लगा गए, और ये परिणाम ना एग्जिट पोल ने आके ना पॉलिटिकल पंडित्स ने आके कि इतना बड़ा किले में सेंध लग जाएगी। इस आकलन को आप, क्योंकि उत्तर प्रदेश की बात करनी सबसे अहम है, क्या मानते हैं सर आप एज ए पॉलिटिकल लीडर के तौर पे सर?
देखिए, कोई एक फैक्टर तो कभी किसी इलेक्शन को जीतने हारने का होता नहीं है। उत्तर प्रदेश तो बहुत बड़ा स्टेट है और हर सीट कॉम्प्लिकेटेड वहाँ मानी जाती है। जो इस बार जो सबसे बड़ी बात आ रही है वो तो यही है कि देखिए, बीजेपी एक ऐसी पार्टी है जो हमेशा कोशिश होती रही है उसकी कि जातियों को ऊपर ले जा कर के पूरा एक समूह में मिला करके, इसीलिए जो राष्ट्रवाद और इसकी और कभी राम मंदिर की बात उठती थी वो इसीलिए होती थी ना कि जाति की जो भावना है उससे ऊपर उठ जाए और एक डायरेक्शन में सोचना शुरू करें कि ये वो इस बार एक तो राम मंदिर इस बार नॉन इशू था, क्योंकि राम मंदिर का पूरा वो कंप्लीट हो चुका है, पब्लिक देख चुकी है कि हाँ ये हो चुका, जो क्रेडिट मिलना है भाजपा को, भाजपा को उसका क्रेडिट मिल भी चुका। अब वो एक पॉलिटिकल इशू नहीं है। एक तो ये, तो वो मुद्दा गायब था। दूसरा, आप सात आठ साल से, साढ़े सात साल से लगभग उत्तर प्रदेश में भाजपा की सरकार है, दस साल से केंद्र में भाजपा की सरकारें हैं, अपेक्षाएं बढ़ती हैं लोगों की। देखिए, आप कुछ काम कर रहे हैं तो आपने दिया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कुछ दिनों के बाद जनता मानती है कि ये तो हमारा हक है, अधिकार है और ठीक है, वाजिब है, जनता को ये मानना भी चाहिए। उसके आगे एक तो ये बातें होती हैं, और जब ये चीज़ें होती हैं, साथ में जो बात आई कि बीजेपी ने कैंडिडेट का सिलेक्शन गड़बड़ किया, जो दो बार से लगातार जीत रहे थे और ऑलरेडी उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी थी दूसरी बार भी, लेकिन वो मोदी के नाम पे जीत के आ गए, फिर से वैसा चेहरा तीसरी बार दिख रहा है। कुछ बाहरी कैंडिडेट एक बारगी आए और जो जेन्युइन आपका जो वर्कर है वो इग्नोर हो रहा हो कहीं, तो इन सब का इम्पैक्ट दिखा। और कास्ट जो इक्वेशन बनाने की जो आपकी बात की, कास्ट इक्वेशन बनाने में मुझे लगता है अखिलेश यादव ने इस बार ज़्यादा चतुराई दिखाई।
आ, जो एक फैक्टर आप और ध्यान देने की बात है बहुत, कि बीजेपी की ओर से लगातार ये कोशिश होती रहे कि भाई ये I N D I A गठबंधन जो है ये किस तरीके से मुस्लिम्स को प्रायोरिटी देता है, आपका हक काट करके मुस्लिम्स को देगा। आप देख लीजिए कि इस बार 2019 और 2014 के मुकाबले आप कंपेयर कर लीजिए तो देखिएगा कि मुस्लिम कैंडिडेट इन लोगों ने बिहार में भी, उत्तर प्रदेश में भी और दूसरी जगहों पे कम उतारे। क्यों? क्योंकि उनको पता था कि ये आएंगे हमारे खाते में, लेकिन ऐसा मैसेज भी नहीं जाना चाहिए कि हम बहुत खुल के एक कम्युनिटी के साथ खड़े हैं, जो कि भाजपा लगातार ये लगा रही थी। तो वो ये बताना भी चाह रही थी कि जहां मुस्लिम का एक हक बन रहा था पहले, हम वहां भी उनसे हटा करके हम एक ओबीसी को दे दे रहे हैं। तो कई चीज़ें थी, कोई एक मुद्दा नहीं होता है, बहुत सारे फैक्टर थे। और जो एक सबसे बड़ा फैक्टर था जो मुझे लगता है वो तो यही है, जो कि पूरे देश में उसका इम्पैक्ट दिखा कि आप जब इलेक्शन में जाते हैं तो आप क्या लेके जा रहे हैं उस समय। बहुत अच्छी बात है कि लोगों को ये भरोसा है कि मोदी गवर्नमेंट काम कर रही है, 2047 तक डेवलप्ड नेशन बन जाएगा जैसा इनकी ओर से कहा था। लेकिन पब्लिक, क्या पब्लिक यहाँ की इतनी मैच्योर है कि वो समझे कि 5 ट्रिलियन इकोनॉमी क्या होता है और उसका इम्पैक्ट कैसे उन तक पहुँचेगा, वो नहीं जानते। उन्हें तो ये दिख रहा था ना कि भाई राहुल गांधी बोल रहे हैं कि हम महिलाओं को 1 लाख रुपए देंगे, राहुल गांधी ये बोल रहे हैं कि जो युवा हैं और अभी अप्रेंटिसशिप में जाने वाले हैं उसको हम 1 लाख रुपए सालाना देंगे। तो छोटे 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 बहुत सारे फैक्टर थे जो मिले और उसका ये एक इम्पैक्ट दिखा।
सर, मेरा अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। अगर हम बात महाराष्ट्र की करें और पश्चिम बंगाल की करें, महाराष्ट्र में दो शिवसेना आ गई, दो एनसीपी खड़ी हो चुकी। वहाँ पर बीजेपी को ये मैंडेट लगा कि शायद दो एक शिवसेना के बदले दूसरी शिवसेना, शिंदे वाली शिवसेना, अजीत पवार वाली एनसीपी शायद कुछ खेल बदल देगी। पश्चिम बंगाल में जो मैंने आपसे पहले भी कहा था कि बड़ा बीजेपी ने हमेशा से अठारह से जोर लगाया, बहुत ज़्यादा दमखम लगाया और उम्मीद थी, एग्जिट पोल ने भी ये दावा किया था कि बीजेपी की इस बार बहुत अच्छी विक्ट्री वहाँ पर होगी। तमिलनाडु में बीजेपी ने, क्योंकि अगर राम मंदिर की हम बात करें तो उस संदर्भ में बीजेपी ने अपना, मोदी जी ने पहला अभियान अपना रामेश्वरम से शुरू किया, जब राम मंदिर की हुई पूजा करने रामेश्वरम गए। तमिलनाडु के संदर्भ में देखें तो बीजेपी का प्रदर्शन उतना शानदार नहीं है जितना बीजेपी साउदर्न स्टेट से उम्मीद कर रही थी। कर्नाटका के अंदर भी बीजेपी वैसा दमखम नहीं दिखा पाई। तो जो नुकसान की भरपाई की बात करी जा रही थी, उत्तर प्रदेश में जो कमजोरी होगी उसके नुकसान की भरपाई बीजेपी अन्य राज्यों से कर लेगी, क्योंकि वहां पर इसका एक लेवल पहुंच चुका था कि क्योंकि बीजेपी क्लीन स्वीप की कंडीशन में खड़ी हुई थी, वहां पर क्यों नहीं हुआ? एक सवाल इसी के साथ जुड़ता हुआ ये है कि क्या बीजेपी गठबंधन में कोई चूक कर गई कि एआईडीएमके वहां पर एक पार्टनर हो सकता था, अकाली दल यहाँ पे एक पार्टनर संभव था, तो क्या बीजेपी अपने अलायंसेस को चुनने में भूल कर गई या बड़प्पन उस तरह से नहीं दिखा पाई? यहाँ पर भी अलायंस की बात करें, राजभर हार जाते हैं, निषाद, संजय निषाद का बेटा हार जाता है election उत्तर प्रदेश में।
ओबीसी वोट बीजेपी बहुत कम पाती है, तो अलायंसेज में कुछ गड़बड़ी कर गए, या आपको पता है कि बीजेपी जो साउदर्न स्टेट में ज़्यादा जोर लगा गई और पश्चिम बंगाल या उड़ीसा में?
नहीं, देखिए क्या है कि जहाँ तक अलायंस की बात है तो अलायंस में तो बीजेपी ने बहुत ईमानदारी से काम किया। आप देखिए, चाहे वो बिहार हो, यूपी में तो यूपी में भी कुछ सीटों पर आप राजभर और अनुप्रिया पटेल और इनकी बात कर रहे हैं। इवन आंध्रा में जाकर के भी बीजेपी ने और मोदी ने कैंपेन किया अलायंस पार्टनर्स के लिए। बिहार में तो जो शुरुआत हुई कैंपेन की वो मेरे ख्याल से जमुई से हुई, जो अलायंस पार्टनर के लिए था, जो चिराग पासवान के जीजा वहाँ से लड़ रहे थे, वहाँ से शुरुआत की पीएम ने। देखिए उसमें दो मत नहीं है कि बीजेपी ने काम, क्योंकि बीजेपी को ये पता था कि अगर अलायंस पार्टनर को भी जिता के लाना है, क्योंकि ये पूरा कैंपेन तो मोदी की गारंटी पे हो रहा था, तो मोदी को अपना वो तो दिखाना ही था और उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन जो आपने बात की वेस्ट बंगाल की और जो आपने बात की साउथ की, पहले साउथ की ही बात कर लेते हैं।
महाराष्ट्र भी
देखिए साउथ में आ, बहुत पुश था। ये पिछले पिछले छः साल से ये एक ऑपरेशन चल रहा था जिसको इन लोगों ने नाम दिया था कि ऑपरेशन कोरोमंडल, कि वो जो पूरे कोस्टल एरियाज़ वाले जो हैं, जिसमें कि आप आ, समझ लीजिए उड़ीसा से लेकर के ये पूरा केरल तक उसको कवर कर रहे थे। तो उड़ीसा तो इस बार आपने देखा होगा कि उड़ीसा में तो बिल्कुल चमत्कार ही हो गया कि लोकसभा में भी भरपूर सीटें मिली और वहाँ विधानसभा में तो सरकार बन रही है। माने ये चौंकाने वाला था, क्योंकि नवीन, ये माना ही नहीं जा रहा था कि नवीन पटनायक जिंदा रहते अब उस पद से हटने वाले हैं, इस तरीके की बातें थी। लेकिन भाजपा वहाँ आई। साउथ में जो बात है, देखिए क्या है कि आ, आप आपने आंध्रा में टीडीपी के साथ अलायंस किया और वो बहुत ही सक्सेसफुल अलायंस हुआ। आज अगर भाजपा और एनडीए को जो ये बढ़त दिख रही है उसमें एक बड़ा फैक्टर है, क्योंकि वहाँ से टीडीपी को बड़ी संख्या में वोट मिले हैं, भाजपा भी सीटें जीती, जनसेना भी जीतने में ये रही। तो इस तरीके का तो ये अब अब जो एक आफ्टर थॉट होता है कि कहाँ चूक हुई वहाँ पर, कि अगर सचमुच में आपको जीतना था तो जो ए आई ए डी एम के का जो फैक्टर है, हालांकि वो स्प्लिंटर्ड ग्रुप है, बहुत मजबूत वो नहीं है, लेकिन फिर भी अगर उनके साथ टाई अप हुआ होता तो हो सकता है ये, क्योंकि आप देखिए वोट परसेंटेज तो बढ़ा हुआ, जनाधार वहाँ बढ़ा है, लेकिन हाँ लेकिन लेकिन वो क्या एक रिजल्ट में दिख सकता है कि नहीं, दिख रहा है कि नहीं, वो एक जो मिस हुआ, मेरे मुझे लगता है कि वहाँ पर भी एक अलायंस की ज़रूरत थी, एक थी।
अच्छी फाइट भी दी अन्नामलाई ने वहां पर। अगर पंजाब में सर आप
देखिए पंजाब एक अलग स्टेट है। पंजाब में क्या कारण है, नहीं कारण है, लेकिन पंजाब आ, को ये लगता है कि बीजेपी गवर्नमेंट जो है वो कहीं से हमारी दुश्मन बन के बैठी है। क्यों? अब वो मुझे उनका लॉजिक बिल्कुल मेरी समझ से परे है कि भाई किसानों को, अरे कृषि कानून को जो नहीं समझ रहा है वो इस तरीके की बातें कर रहा है, या जिसका कोई और स्वार्थ है। क्यों? क्योंकि देखिए पंजाब, ये सच्चाई है कि पंजाब के किसानों को सूट करता है अभी भी जिस तरीके से काम चल रहा है वो बहुत ज़्यादा सूट कर रहा है, क्योंकि घर बैठे वो आराम से जो है उनका अनाज बिक रहा है। नई चीज़ें आएंगी तो उनको उनको थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन वो ये नहीं समझ रहे हैं कि उनकी कमाई बढ़ने वाली है, जो भी कारण हो, लेकिन वो कुछ कारणों से आ, है। वेस्ट बंगाल वेस्ट बंगाल का नतीजा सचमुच में थोड़ा सा, जो मेरा अपना आकलन है वो मैं थोड़ा सा चौंकता हूँ, क्योंकि वेस्ट बंगाल एक ऐसा स्टेट है जहां बीजेपी को ग्रो करना चाहिए था। वो स्टेट ऐसा है जहां की करप्शन खुल कर दिखा है ऑन कैमरा। आपने देखा होगा कि मंत्रियों के घर से कैसे पैसे निकल रहे हैं, मंत्री बोल रहे हैं कि भाई दीदी को सब पता है। आ, संदेश खाली जैसी घृणित घटना होती है, कई सारी चीज़ें होती हैं, फिर भी ऐसा रिजल्ट ये मुझे चौंकाता है। मुझे मुझे भी अभी उसकी समीक्षा करनी होगी, मैं मुझे लगता है थोड़ा और समझना होगा कि आखिर क्या ऐसा क्या देखा वहाँ के लोगों ने जो फिर से ममता बनर्जी को भर करके सीट दिया। ये है। लेकिन आप केरल देखिए, साउथ में, केरल में भाजपा पहली बार कोई एक सीट जीतने में कामयाब रही।
और राजीव चंद्रशेखर ने बहुत अच्छी फाइट भी दी।
जो सब जो जो तिरुवनंतपुरम सीट है वो जीतते जीतते जो है सो भाजपा हारी।
पंद्रह हज़ार का सर फासला रहा चंद्रशेखर जी का, पंद्रह हज़ार के फासले से।
हाँ, सिर्फ बहुत बहुत छोटा मार्जिन रहा, क्योंकि वहाँ थरूर तो बहुत ही पॉपुलर वहाँ के एमपी हैं और कई बार लगा कि वो हारने वाले हैं।
उन्होंने स्वीकारा भी अपने ट्वीट पर कि बड़ा अच्छा फाइट रही।
तो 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 मेरे ख्याल से इस लिहाज से तेलंगाना में बीजेपी ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। तो इस लिहाज से देखिए साउथ का जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग मैं नहीं मानूंगा भाजपा के लिए भी, क्योंकि भाजपा कोई काम कर रही है तो वो अगले दस साल के लिए भी कर रही है। तमिलनाडु में जो इन्वेस्ट किया है उसका धीरे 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 एक नतीजा नज़र आएगा। लेकिन बाकी इधर आप उड़ीसा, वेस्ट बंगाल फिर से ये करता है, तो एक है जो भाजपा के लिए जो निराशाजनक प्रदर्शन है, जो सबसे बड़ा जो निराशाजनक प्रदर्शन है वो है उत्तर प्रदेश। उस चीज़ को, क्योंकि उत्तर प्रदेश तो भाजपा का गढ़ है, आ, जिस तरीके के और जो डबल इंजन की बात होती है वो भी है, और दूसरा डबल इंजन भी सक्सेसफुल डबल इंजन है जिसका पब्लिक के बीच में एक इम्पैक्ट है, लॉ एंड ऑर्डर को खास तौर से लेकर के, क्योंकि सबसे ज़्यादा यही इशू तो किसी भी जनता को टच करता है।
फिर भी ऐसा प्रदर्शन, ये एक बहुत बड़ा लेसन है, मुझे ऐसा लगता है।
सर, जैसे आपने दो बातें अपने पहले सवाल के उत्तर में एक बात कही थी, सीट वितरण, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन की बात करी। अगर हम जो अभी आंकड़े देखें तो उसमें ओबीसी करीबन 27-28 परसेंट बीजेपी को वोट नहीं देता, तेईस परसेंट के करीब बीजेपी को वोट नहीं देता है इस चुनावों में। सात परसेंट दलित ने वोट नहीं बीजेपी को नहीं दिया। अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो चौंतीस सीटें थी पूर्व के इलाके में, वहाँ करीबन बीजेपी बाईस सीटें हार जाती है, बारह सीटें ही जीत पाती है। इस इक्वेशन को आप कैसे देखते हैं कि आखिरकार ओबीसी वर्ग या दलित वर्ग, क्या चंद्रशेखर आज़ाद एक विकल्प देखते हैं उत्तर प्रदेश में खड़े होते हैं? मायावती का वोट शेयर ज़्यादा गिरा और वैसा नहीं रहा, नौ परसेंट के करीब मायावती वोट शेयर पा जाती हैं। तो जो मायावती का फैक्टर लास्ट टाइम के इलेक्शंस में था कि मायावती, अखिलेश और इनके लिए बीजेपी के लिए पॉजिटिव का काम कर गई थी इलेक्शन में खड़े होने के बावजूद भी, वो अखिलेश उनका वोट बैंक काट गई थी। तो इस बार क्या इस फैक्टर के कैलकुलेशन में गड़बड़ी हो गई और पूर्वी उत्तर प्रदेश जो लगता था कि बीजेपी उसमें सेंध लगा देगी, उसमें इतनी बड़ी हार, बारह सीटें से पाना चौंतीस में से, उसका आप आकलन कैसे करते हैं सर?
देखिए, पिछले दिनों में जो बीजेपी की इतनी बड़ी जीत उत्तर प्रदेश से हो रही थी, उसका एक बड़ा फैक्टर था ओबीसी, आप याद कीजिए। और वो लगातार बीजेपी के लिए वोट कर रहा था। सत्रह में भी उसने वोट किया, फिर जाकर के बाईस में भी वोट किया, है ना, उन्नीस में भी वोट किया। तो वो सारी चीज़ें बहुत अच्छी चल रही थी। लेकिन मैंने जो कहा ना कि अब देखिए, छोटी छोटी चीज़ें हैं जो धीरे धीरे और सामने आएंगी, लेकिन इस बीच में अब वो शायद प्रदेश में जिस तरीके से ओबीसी लीडर्स, ख़ासतौर से मौर्य जैसे जो डिप्टी सीएम हैं, उनका, उनके उसमें जो कमी आई, एक रुतबे में कमी आई, वो भी एक फैक्टर हो सकता है। मुझे लगता है कि जिस तरीके से अभी आपने उत्तर प्रदेश चुनाव में देखा होगा कि ठाकुरों को लेकर के एक सवाल खड़ा हुआ कि ठाकुर वोट नहीं डाल रहे हैं, और उसको मनाने की कवायद बहुत तेज हुई। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसी सीटें थी जहां की लग रहा था कि ये ओबीसी के लिए सीटें हो सकती हैं, वहां उनको छोड़ करके किसी और को प्रेफरेंस देना, ये तो धीरे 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 कुछ चीज़ें जमा होती रहती हैं और एक समय ऐसा आता है कि किसी को लगता है कि नहीं, अभी ये टाइम है कि एक बार हमें सबक सिखाना चाहिए। तो एक बारगी एक स्विफ्ट जो चेंज होता है ना कि वो बिल्कुल चेंज होकर के दूसरे पाले में खड़े दिखें, ऐसी चीज़ें आई। और ये इस हार का जो सबसे बड़ा कारण है वो है ओबीसी वोट का शिफ्ट करना। इस चीज़ की समीक्षा करनी पड़ेगी, क्या है वो तो हर कॉन्स्टिट्यूंसी वाइज बीजेपी को करेंगे तब वो समझ में आएगी बातें कि कहाँ एग्जैक्टली कहाँ कैसे चूक हुई। लेकिन ये सिर्फ उत्तर प्रदेश में नहीं हुआ है, ये महाराष्ट्र में भी दिखा है और दूसरे राज्यों में भी दिखा है।
सर, अब बात इंडिया गठबंधन की करते हैं। इंडिया गठबंधन ने चुनाव लड़ा, उनका प्रदर्शन बहुत बेहतर रहा अगर पिछले चुनावों के मुकाबले देखें। सवाल ये उठता है कि आने वाले समय पर राज्य में कि विधानसभा चुनाव होने हैं, महाराष्ट्र है, झारखंड है, उसके बाद बिहार भी आएगा, उत्तर प्रदेश का उसके बाद शुरू हो जाएगा, दिल्ली है, पंजाब आएगा। आने वाले राज्यों में ये कैसे इंटैक्ट रह पाएंगे? जैसे पश्चिम बंगाल में वो आपस में कांग्रेस और टीएमसी साथ नहीं लड़ते, आप और कांग्रेस पंजाब में साथ नहीं लड़ते, उत्तर प्रदेश में अलायंस कैसे गड़ गड़ पाएंगे? क्योंकि समाजवादी पार्टी है और आकर अगर सपा लड़ती है तो बसपा उनका साथ नहीं देगी, आप क्या उनके साथ लड़ेगी वहाँ पर आकर? तो ये जो अगले चुनावों तक इनको इंटैक्ट रखना, विधानसभा चुनावों में एक रणनीति, क्योंकि अगर आप बात वहाँ जाकर करेंगे महाराष्ट्र के अंदर तो क्या उद्धव उतनी सीटों में तैयार होंगे? क्योंकि अलायंस में पार्टनर बहुत ज़्यादा हो चुके हैं। बिहार के अंदर कैसे इसको पूरा इंडिया गठबंधन की चुनौती बढ़ी कि लोकसभा में वो साथ लड़ गए, अच्छा प्रदर्शन कर गए, पर विधानसभा में सबको जोड़े रखना और एक बेहतर प्रदर्शन करवा पाना ये चुनौती है या उनके लिए अभी ये आसान किस आपको मामला लगता है मामला?
आप आप इंडिया गठबंधन के लिए बात कर रहे हैं।
जी।
अब देखिए आईएनडीआई में तो क्या है कि आ, 2022 के इलेक्शन में शायद
जी।
कांग्रेस और सपा मिलकर लड़ी थी चुनाव वहाँ, हालांकि दोनों हार गए थे।
जी।
इस बार चूंकि कि इनका एक गठबंधन है, इनको एक मजबूती मिली है, लग रहा है कि दोनों साथ रहे तो ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। अभी भी ठीक है कि ये चुनाव जीत गए, लेकिन आप उनके दिल में झांक के देखिए तो उनके दिल में भय तो व्याप्त है कि क्या हो सकता है, नहीं हो सकता है। तो मुझे नहीं लगता है कि यूपी इलेक्शन, विधानसभा इलेक्शन की अगर आप बात कर रहे हैं तो वहाँ तो ये गठबंधन इंटैक्ट रहेगा। उसमें मायावती भी जुड़ती हैं, नहीं जुड़ती हैं, वो बात की बात है, चूँकि अभी इलेक्शन में टाइम भी बहुत लंबा है। बिहार की बात करते हैं तो बिहार में भी ये लोग पहले मिलकर चुनाव लड़ चुके हैं। आ, उस समय तो बल्कि नीतीश कुमार, आरजेडी, कांग्रेस, ये तीनों मिलकर चुनाव लड़े थे। इस बार दोनों मिलकर, देखिए अभी इनकी मजबूरी है, ये साथ में रहेंगे। लेकिन हाँ, क्या दिल्ली में ये होगा? क्या दिल्ली में, क्योंकि आम आदमी पार्टी के अंदर अभी भी एक ये कॉन्फिडेंस है कि दिल्ली का विधानसभा जब चुनाव होगा तब तो भाई हमें ही वोट मिलने हैं, ये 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 है।
थंपिंग मेजॉरिटी उनकी आएगी लोग। जी जी जी।
लेकिन इन दोनों के मिलने के बावजूद लोकसभा चुनाव में जिस तरीके से ये लोग सातों सीट हारे, ऐसे माहौल में जबकि बाकी जगहों पे इम्पैक्ट दिख रहा है, तो हो सकता है कि ये लोग एक बार फिर से रिकंसिडर करना शुरू करें कि क्या हमें फिर से अब अब इकट्ठा हो जाना चाहिए क्या फाइनली।
ये इलेक्शन जो है सो बहुत सारी इक्वेशन को चेंज करेगा, बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ की थिंकिंग को चेंज करेगा, बीजेपी की थिंकिंग को भी चेंज करेगा, बीजेपी की कार्यप्रणाली को चेंज करेगा, और बाकी जितने दल हैं वो अलग अलग इक्वेशन पे सोचने को विवश होंगे, क्योंकि लोगों को लग गया है कि देखिए ये एक ऐसा समय है जहां आप अकेले टिकना आपके लिए मुश्किल है, आपको कोई ना कोई एक खेमा तो पकड़ना पड़ेगा।
सर, एक मेरा अंतिम सवाल आपसे विदेश नीति को लेकर कि एक अभी अखबार में कॉलम छपा, उसने ये दावा किया कि मतलब यूरोप भी ये चाह रहा था, अमेरिका भी ये चाह रहा था कि मोदी सत्ता में दोबारा वापस लौटें, लेकिन उतनी मजबूती के साथ ना लौटें, क्योंकि चाहे रशिया का मामला, रूस यूक्रेन का मामला रहा हो, चाहे इसराइल वाला फ़लस्तीन का मामला रहा हो, सरकार का अपना एक स्टैंड क्लियर रहा, वो न्यूट्रल तौर पे खड़े रहे और उन्होंने शांति की अपील की बात करी। तो ऐसी स्थिति में जो कि सरकार का मैंडेट फ्रैक्चर्ड दिखता है, एनडीए एनडीए गठबंधन सरकार बनती है, तो क्या विदेश नीति उतनी प्रबल रहेगी या उसमें आप कोई बदलाव की गुंजाइश देखते हैं सर?
देखिए, विदेश नीति में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप अभी जबकि बीजेपी बहुत स्ट्रांग स्थिति में थी और जिस अग्रेशन के साथ विदेश नीति को फॉलो कर रही थी, आ, मैं ठीक पड़ोसी देशों की बात नहीं कर रहा हूँ या पड़ोसी देशों की भी बात आती है, जब कभी इस तरीके की चीज़ें आती हैं आ, तो उसमें एक जनरली आप पूरा इतिहास पलट के देखेंगे तो एक कंसेंसस दिखता है। ठीक है, थोड़ी बहुत बयानबाजी किसी लेवल पे होती है, लेकिन आ, ये दोनों जो दल हैं ख़ास तौर से, और बाकी जो छोटे दल भी हैं, चिराग पासवान जैसे जो छोटे दलों के नेता हैं, वो भी आ, आप आपकी रशिया के साथ लेकर के कैसा इक्वेशन होना चाहिए, अमेरिका के साथ क्या इक्वेशन होना चाहिए, इंडिपेंडेंटली हम बोल्डली किसी इशू पे आ, आ, आगे बढ़ना चाहिए कि नहीं बढ़ना चाहिए, इसको लेकर बहुत विवाद नहीं होगा। आ, मतलब न तो इनकी ओर से होगा न ही अपोजिशन की ओर से कोई बहुत विवाद होगा। छोटे मोटे बयानबाजी अलग चीज़ें हैं, लेकिन अब अभी तक मैंने ऐसा देखा नहीं है कि आ, कभी बहुत विवाद हो फॉरेन पॉलिसी। ये एक एक नॉर्म है जिसको पॉलिटिकल पार्टीज़ मानते हैं।
सर धन्यवाद, आपने हमारे पाठकों के मन में जो सवाल उठ रहे थे, दर्शकों के मन में, उनका जवाब दिया। धन्यवाद सर, बहुत बहुत।